हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel math wide knowledge में। जैसा कि स्क्रीन पर हमें square गिवन है, square के अंदर दो राइट एंगल triangle गिवन है जो कि येलो कलर्ड और व्हाइट कलर्ड है, जिसका area है हमें फोर यूनिट square गिवन है और व्हाइट कलर triangle का area हमें गिवन है वन यूनिट square के इक्वल। तो दोस्तों हमें इस क्वेश्चन में करना क्या है, जो green shaded region है उसका area हमें फाइंड आउट करना है। दोस्तों दोस्तों क्वेश्चन सोल्व करना आपको आ रहा है तो वीडियो को अभी पॉज करिए और खुद से इसको सोल्व करके हमें जो भी आंसर आता है कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करें। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नए नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तो आइए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। दोस्तों green shaded region का area फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जो square गिवन है square को नाम दे देते हैं ए बी सी और डी। ठीक है, अब square के अंदर जो triangle गिवन है दोनों, इन ट्रायंगल्स की जो हाइट है दोस्तों वो कॉमन है, तो इसको नाम दे देते हैं ई एफ। ठीक है दोस्तों दोस्तों क्वेश्चन में हमें गिवन है triangle ए ई एफ का जो area है वो है वन यूनिट square के इक्वल और बी ई एफ का जो area में गिवन है वो है फोर यूनिट square के इक्वल। तो यहाँ पर लिख देते हैं, तो इस प्रकार हमने area of A E F लिख दिया वन यूनिट square और area of B E F लिख दिया फोर यूनिट square. हम जानते हैं दोस्तों triangle ए ई एफ में जो एंगल ई होगा ए ई एफ वो क्या होगा, नाइन्टी डिग्री होगा। ठीक है, यदि इस वाले एंगल को हम मान लेते हैं, यानी एफ ए ई एंगल को मान लेते हैं अल्फा, जो दूसरा एंगल होगा वो क्या होगा, ये वाला एंगल क्या होगा दोस्तों, नाइन्टी माइनस अल्फा होगा। तो यहाँ पर लिख देते हैं नाइन्टी माइनस अल्फा। ठीक है, तो ये वाला जो एंगल होगा, ये वाला एंगल ये क्या होगा दोस्तों, ये वाला होगा अल्फा। ठीक है, क्योंकि ये वाला जो एंगल है वो टोटल नाइन्टी डिग्री है। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं जो ये वाला एंगल होगा वो क्या होगा दोस्तों, वो हो जाएगा हमारे पास नाइन्टी माइनस अल्फा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर दोनों triangle ए ई एफ और एफ ई बी दोनों राइट एंगल triangle आपस में सिमिलर होंगे एंगल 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 की प्रॉपर्टी की मदद से। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दोस्तों triangle A E F similar होगा triangle एफ ई बी के। किसकी मदद से होगा दोस्तों, ये एंगल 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 की प्रॉपर्टी की मदद से होगा। ठीक है, तो यदि दोनों triangle सिमिलर है तो हम बोल सकते हैं दोस्तों दोनों ट्रायंगल्स के जो area का रेशियो होगा उनकी साइड के square के रेशियो के बराबर होगा।
Triangle A E F और एफ ई बी आपस में सिमिलर triangle है, तो उनके जो area का रेशियो होगा वो करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के square के इक्वल होगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ए ई एफ का जो area है वन यूनिट square है और एफ ई बी का जो area है वो है फोर यूनिट square के इक्वल है। तो यहाँ पर हम पुट कर देंगे वैल्यूज को, one divided by four is equal to A F divided by B F इसका होल square. ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास आता है A F divided by B F, वो आ जाता है कितना, वन बाई टू के इक्वल। तो यहाँ से हमारे पास आता है बी एफ की जो लेंथ होगी वो कितनी हो जाएगी, two times of A F के इक्वल। ठीक है, तो इसको हम क्या करते हैं, इक्वेशन नंबर वन नाम दे देते हैं। ठीक है, अब हम जानते हैं दोस्तों ए एफ बी एक राइट एंगल triangle है और ए एफ बी का जो area होगा वो क्या होगा दोस्तों, दोनों ट्राइंगल्स के सम के इक्वल होगा, यानी कि वन प्लस फोर यानी कि फाइव यूनिट square के इक्वल होगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं area of right angle triangle A F B वो कितना होगा दोस्तों, वो हो जाएगा हमारे पास one by two into A F into F B के इक्वल। ठीक है, और इसका जो area है टोटल वो कितना हो जाएगा, वन प्लस फोर यानी कि फाइव यूनिट square के equal, one by two into A F into, अब दोस्तों यहाँ पर एफ बी है, एफ बी की वैल्यू हम यहाँ से पुट कर सकते हैं इक्वेशन नंबर वन से, कितनी है, two times of A F के इक्वल। तो यहाँ पर लिख देते हैं दोस्तों two times of A F. ठीक है, इक्वेशन को सोल्व करते हैं तो वन प्लस फोर कितना हो गया, five is equal to one by two into two into A F square. ठीक है, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास ए एफ square जो आ गया वो कितना आ गया, फाइव यूनिट square के इक्वल आ गया। इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर टू। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पर right angle triangle A F B नजर आ रहा होगा, तो ए एफ बी में हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग हम क्या लिख सकते हैं, A B square is equal to A F square plus F B square. तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दोस्तों right angle triangle A F B में तो right angle triangle A F B में हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर लिख देते हैं A B square is equal to A F square plus F B square. इस प्रकार हम इसको लिख सकते हैं दोस्तों। तो ए बी स्क्वायर हम लिख सकते हैं दोस्तों ए एफ स्क्वायर प्लस, अब दोस्तों यहाँ पर एफ बी की जो वैल्यू है उसको पुट करेंगे हम इक्वेशन नंबर वन से। तो इक्वेशन नंबर में हमारे पास एफ बी की जो लेंथ है वो कितनी है, two times of A F है। तो यहाँ पर एफ बी की जगह क्या लिख सकते हैं, two times of A F. तो यहाँ पर पुट करते हैं हम दोस्तों two times of A F और इसका होल स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास आता है A B square is equal to A F square plus four into A F square. इसको ऐड करते हैं तो ए बी स्क्वायर हमारे पास आता है five times of A F square. ठीक है, तो यहाँ से ए बी स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो कितनी आ जाएगी, five into A F square. अब यहाँ पर ए एफ स्क्वायर गिवन है दोस्तों, तो ए एफ स्क्वायर की वैल्यू हम यहाँ से पुट कर सकते हैं इक्वेशन नंबर टू से, कितनी है, फाइव है। तो यहाँ पर पुट कर देते हैं ए एफ स्क्वायर की जगह फाइव is equal to हमारे पास यहाँ पर ए बी स्क्वायर आ गया ट्वेंटी फाइव के इक्वल। ठीक है, तो इस प्रकार हम बोल सकते हैं स्क्वायर की जो एक साइड I है हमारे पास ए बी वो कितनी आ गई, फाइव यूनिट के इक्वल। ठीक है, इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री। तो दोस्तों यहाँ पर square A B C D की एक साइड हमारे पास आ गई जिसकी लेंथ है फाइव यूनिट के इक्वल। अब हम क्या करेंगे, square A B C D का area फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर लिख देते हैं area of square A B C D. वो क्या होगा दोस्तों, किसी भी स्क्वायर का जो area होता है वो उसकी एक साइड के स्क्वायर के इक्वल होता है। तो यहाँ पर ए बी सी डी की जो एक साइड है वो क्या है, ए बी है, इसको इक्वेशन नंबर थ्री से हमने फाइंड आउट किया है। तो यहाँ पर वैल्यू को पुट करते हैं, तो यहाँ पर लिख देते हैं फाइव स्क्वायर। तो इस प्रकार ए बी सी डी का जो area आ गया वो आ गया ट्वेंटी फाइव यूनिट स्क्वायर के इक्वल। इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर फोर। और हम जानते हैं triangle ए एफ बी का जो area होगा टोटल वो क्या होगा, दोनों triangle के area के सम के इक्वल होगा, यानी कि वन प्लस फोर यानी कि फाइव यूनिट स्क्वायर के इक्वल होगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं area of triangle A F B वो क्या होगा दोस्तों, वन प्लस फोर यानी कि फाइव यूनिट square के इक्वल होगा। इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर फाइव। तो दोस्तों इस प्रकार हमने square का area फाइंड आउट कर लिया और ए एफ बी triangle का area फाइंड आउट कर लिया। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है इस क्वेश्चन में, ग्रीन shaded region का area फाइंड आउट करना है। तो ग्रीन shaded region का area फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, square के area में से triangle का area माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, बचा हुआ ग्रीन shaded region आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दोस्तों area of green shaded region वो क्या होगा दोस्तों, equation number four minus equation number five करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ग्रीन shaded region आ जाएगा। तो twenty five minus five is equal to हमारे पास आ गया ट्वेंटी यूनिट square के इक्वल, जो कि हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों। तो दोस्तों ग्रीन shaded region का area हमारे पास आ गया ट्वेंटी यूनिट square के इक्वल। तो दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। Thank you, thank you so much for watching.